Hello friends, welcome to Studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। आज के इस इंपॉर्टेंट लेक्चर में हम सभी डिस्कस करने वाले हैं 30 मई 2024 के मोस्ट important current affairs के क्वेश्चन। तो आप इस पूरे लेक्चर को बहुत ही ध्यान से लास्ट तक जोड़ देखिएगा। आज का पहला और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रिटेल डायरेक्ट ऐप किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? आंसर हो जाएगा इसका रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, यानी आरबीआई के द्वारा भी हाल ही में रिटेल डायरेक्ट ऐप को लॉन्च किया गया है। सबसे पहले ऑप्शन डिस्कस करते हैं, फिर इसके बाद डिस्कस करेंगे इस क्वेश्चन को। तो आयकर विभाग ने अभी हाल ही में एआईएस ऐप को लॉन्च किया है। चुनाव आयोग की बात करें तो चुनाव आयोग के द्वारा केवाईसी ऐप को लॉन्च किया गया है। इसके अलावा सुविधा ऐप भी चुनाव आयोग के द्वारा लॉन्च किया गया है। सक्षम ऐप भी चुनाव आयोग के द्वारा लॉन्च किया गया है और वोटर हेल्पलाइन ऐप ये भी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा लॉन्च किया गया है। ग्रामीण विकास मंत्रालय की बात करें तो ग्रामीण विकास मंत्रालय ने जलदूत ऐप लॉन्च किया था। अच्छा, अगर आपसे पूछा जाए वर्तमान में ग्रामीण विकास मंत्रालय के मंत्री कौन है, तो वो है गिरिराज सिंह। देखिए यहां पर बात आई है टैक्स की, तो टैक्स से आपको याद रखना है जीएसटी। तो जीएसटी के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट डिस्कस कर लेते हैं। तो जीएसटी कब लागू हुई थी भारत में? 1 जुलाई 2017 को। और जीएसटी के लिए भारत के संविधान में कौन सा संशोधन किया गया था? तो 101वां संविधान संशोधन किया गया था। जीएसटी को मंजूरी देने वाला पहला राज्य कौन था? तो याद रखिएगा असम था। तो जीएसटी की कितनी प्रकार की दरें होती हैं? तो एक दर होती है 0% की, फिर होती है 5% की, फिर 12% की, फिर 18% की और फिर सबसे लास्ट में होती है 28% की दर। तो इन दरों पर जीएसटी लगाया जाता है। जीएसटी के लिए एक काउंसिल बनाई गई है जिसे हम जीएसटी परिषद बोलते हैं। तो जीएसटी परिषद का गठन भारतीय संविधान के दो सौ उन्यासी ए के तहत किया गया है। और आपको याद रखना है कि 1 जुलाई को भारत में जीएसटी दिवस भी मनाया जाता है। चलिए अब इस क्वेश्चन का डिस्कशन करते हैं। तो आरबीआई ने जो RBI retail direct mobile app launch किया है, इसके जरिए रिटेल निवेशक गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को ऑनलाइन खरीद और बेच सकते हैं। यहां पर गवर्नमेंट सिक्योरिटीज का मतलब क्या होता है? तो यह एक प्रकार का बॉन्ड होता है जो सरकार के द्वारा जारी किया जाता है। तो जो निवेशक होते हैं वो उस बॉन्ड को खरीदते हैं। फिर इसके बाद जितनी राशि उस निवेशक के द्वारा बॉन्ड को खरीदने में लगाई जाती है वो राशि सरकार कुछ दिनों के बाद लौटा देती है, यानी मूलधन लौटा देती है। फिर ब्याज को सरकार समय समय पर देती है। इस पूरी प्रक्रिया को हम गवर्नमेंट सिक्योरिटीज बोलते हैं। तो जो RBI retail direct app launch किया गया है, इसके माध्यम से जो इन्वेस्टर्स हैं वो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को ऑनलाइन खरीद और बेच सकते हैं। आरबीआई के द्वारा इस ऐप के अलावा एक पोर्टल भी लॉन्च किया गया है जिसका नाम है प्रवाह पोर्टल, और एक फिनटेक रिपोजिटरी को भी लॉन्च किया है। तो ये लॉन्चिंग किसने की है? आरबीआई के गवर्नर शक्तिकांत दास ने। बात करते हैं आरबीआई की, तो आरबीआई को हम रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया बोलते हैं।
भारतीय रिजर्व बैंक अधिनियम 1934 के तहत इसका गठन किया गया है और इसकी स्थापना 1 अप्रैल 1935 को हुई थी। उन्नीस सौ उनचास में आरबीआई का राष्ट्रीयकरण किया गया था, यानी सरकार ने इसको अपने हाथों में ले लिया था। उन्नीस सौ सैंतीस में आरबीआई का हेडक्वार्टर कोलकाता से मुंबई स्थानांतरित किया गया था। सर ओसबॉर्न स्मिथ आरबीआई के पहले गवर्नर थे। आरबीआई के पहले भारतीय गवर्नर कौन थे? C D Deshmukh. RBI के वर्तमान और 25वें गवर्नर कौन है? शक्तिकांत दास। स्वामीनाथन जानकी रमन, टी रविशंकर, एम राजेश्वर राव और माइकल देवपात्रा वर्तमान में इसके डिप्टी गवर्नर हैं। और मुख्य वित्तीय अधिकारी कौन है आरबीआई की? सुधा बालकृष्णन। कुछ ऐप और पोर्टल और डिस्कस करते हैं। तो अभी हाल ही में गूगल के द्वारा वॉलेट ऐप लॉन्च किया गया है। अनुराग ठाकुर जी के द्वारा प्रेस सेवा पोर्टल लॉन्च किया गया था। स्वाति पोर्टल अजय कुमार सूद जी के द्वारा लॉन्च किया गया है। अपना चंद्रयान पोर्टल धर्मेंद्र प्रधान जी के द्वारा लॉन्च किया गया है। स्केल ऐप को शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान जी ने लॉन्च किया है। कंज्यूमर ऐप उत्तर प्रदेश के बिजली उपभोक्ताओं के द्वारा लॉन्च किया गया था। साथी पोर्टल कृषि मंत्रालय के द्वारा, प्रहरी ऐप बीएसएफ और गृह मंत्रालय के द्वारा, जलदूत ऐप अभी हमने डिस्कस किया है ग्रामीण विकास मंत्रालय के द्वारा, और ग्राम मंच ऐप पंचायती राज मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किया गया है। आप इस पूरे लेक्चर को बहुत ही ध्यान से लास्ट तक देखिएगा। लास्ट में आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाएगा जिसका आंसर कमेंट बॉक्स में देना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन भी दबा लें, जिससे आपको समय पर सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सकेगा। आप हमारे व्हाट्सएप चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। इन सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र military gender advocate of the year award 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? मेजर राधिका सेन को। तो भारत की मेजर राधिका सेन को संयुक्त राष्ट्र के द्वारा military gender advocate of the year award 2023 से सम्मानित किया गया है। चलिए पहले ऑप्शन डिस्कस कर लेते हैं, फिर इस क्वेश्चन का डिस्कशन करेंगे। यहां पर बात आई है जेनी एरपेन वैक की, तो इन्हें अभी हाल ही में इंटरनेशनल बुकर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। और आपको याद रखना है कि जो इंटरनेशनल बुकर पुरस्कार है ये 2005 में शुरू किया गया था और यह ऐसी पुस्तक को प्रदान किया जाता है जिसका अंग्रेजी में अनुवाद किया गया हो और इसका प्रकाशन यूनाइटेड किंगडम या आयरलैंड में किया गया हो। तो जो जेनी एरपेन बैक हैं, इनका संबंध है जर्मनी से और इनकी एक रचना है जिसका नाम है कैरोस। तो इस कैरोस रचना के लिए इन्हें 2024 का इंटरनेशनल बुकर पुरस्कार दिया गया है। अच्छा, जो इनकी बुक है कैरोस, इसका ट्रांसलेशन किसने किया है? तो इसका ट्रांसलेशन किया है माइकल हॉफमैन ने।
रस्किन बॉन्ड की बात आई है तो रस्किन बॉन्ड को अभी हाल ही में साहित्य अकादमी फेलोशिप से सम्मानित किया गया है। रस्किन बॉन्ड भारत के अंग्रेजी के बहुत बड़े लेखक हैं। आलोक शुक्ला की बात करें तो इन्हें गोल्डमैन पर्यावरण पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया है और इनका संबंध छत्तीसगढ़ से है। चलिए अब इस क्वेश्चन का डिस्कशन करते हैं। तो संयुक्त राष्ट्र के द्वारा भारतीय सेना की मेजर हैं राधिका सेन, तो उन्हें 2023 का military gender advocate of the year पुरस्कार दिया गया है। इस पुरस्कार की शुरुआत यूनाइटेड नेशन के द्वारा 2016 में की गई थी। अब यह पुरस्कार किसे प्रदान किया जाता है? तो यह पुरस्कार संयुक्त राष्ट्र शांति सैनिक को प्रदान किया जाता है। तो संयुक्त राष्ट्र शांति सैनिक के समर्पण और प्रयास को सम्मानित करने के लिए यह पुरस्कार प्रदान किया जाता है। मेजर राधिका सेन यह सम्मान प्राप्त करने वाली दूसरी भारतीय हैं। इससे पहले मेजर सुबन गवानी को 2019 में संयुक्त राष्ट्र military gender advocate of the year award से सम्मानित किया गया था। राधिका सेन का संबंध किस राज्य से है, इसको भी आप याद रखिएगा। उनका संबंध हिमाचल प्रदेश से है। यूनाइटेड नेशन के बारे में भी बेसिक जानकारी डिस्कस कर लेते हैं। तो यह एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है। काम है इसका अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बनाए रखना। 24 अक्टूबर 1945 को इसकी स्थापना हुई थी, इसलिए संयुक्त राष्ट्र दिवस 24 अक्टूबर को मनाया जाता है। मुख्यालय इसका न्यूयॉर्क में है। महासचिव हैं एंटोनियो गुटेरस। हाल ही में प्रदान किए गए कुछ प्रमुख पुरस्कार भी डिस्कस कर लेते हैं। तो एनटीपीसी को एटीडी बेस्ट अवार्ड 2024 में भी हाल ही में तीसरा स्थान प्राप्त हुआ है। श्रीनिवास आर कुलकर्णी को 100 पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। अनुसुईया सेन गुप्ता को कांस फिल्म फेस्टिवल में बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड दिया गया है। कांस फिल्म फेस्टिवल का आयोजन किस देश में किया गया है? तो इसका आयोजन फ्रांस में किया गया है, इसको आप याद रखिएगा। कांस फिल्म फेस्टिवल में पायल कपाड़िया की film all we imagine as light को ग्रैंड प्रिक्स पुरस्कार प्राप्त हुआ है। चंद्रकांत सतीजा को ग्लोबल एक्सीलेंस अवार्ड दिया गया है। हेमंत खत्री को पीएसयू समर्पण पुरस्कार से अभी हाल ही में सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ICC player of the month April 2024 किसे चुना गया है? आंसर हो जाएगा मोहम्मद वसीम को। तो आईसीसी के द्वारा अप्रैल 2024 के लिए प्लेयर ऑफ द मंथ का अवार्ड मोहम्मद वसीम को दिया गया है। पहले ऑप्शन डिस्कस कर लेते हैं, फिर इस क्वेश्चन का डिस्कशन करेंगे। तो विराट कोहली का नाम आया है, तो अभी हाल ही में 2024 में आईपीएल का 17वां संस्करण आयोजित किया गया था, जिसको केकेआर की टीम ने तीसरी बार जीता है। और इसी आईपीएल के दौरान विराट कोहली ने ऑरेंज कैप का खिताब अपने नाम किया है।
और विराट कोहली आईपीएल में सबसे अधिक शतक लगाने वाले क्रिकेटर हैं। इन्होंने आईपीएल में अब तक आठ शतक लगाए हैं। रोहित शर्मा की बात करें तो रोहित शर्मा ने अभी हाल ही में 500 छक्के पूरे किए हैं अपने करियर की। हर्षल पटेल को आईपीएल 2024 के दौरान पर्पल कैप का खिताब दिया गया है। डब्ल्यूपीएल को भी डिस्कस कर लेते हैं तो डब्ल्यूपीएल मतलब वुमेन्स प्रीमियर लीग। तो 2024 में इसका खिताब किसने जीता है? ये जीता है आरसीबी की टीम ने, यानी रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु ने पहली बार यह खिताब जीता है। और डब्ल्यूपीएल का पहला संस्करण 2023 में आयोजित किया गया था, जिसको मुंबई इंडियंस ने जीता था। चलिए अब इस क्वेश्चन का डिस्कशन कर लेते हैं। तो मोहम्मद वसीम यूएई के क्रिकेट टीम के कप्तान हैं, तो उन्हें अप्रैल 2024 के लिए ICC men's player of the month का अवार्ड दिया गया है। इसी प्रकार से महिलाओं में वेस्टइंडीज की कप्तान हैली मैथ्यूज को आईसीसी महिला खिलाड़ी ऑफ द मंथ चुना गया है। ICC player of the month को डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं पुरुषों की। तो जनवरी में सामार जोसेफ को दिया गया था, जो कि वेस्टइंडीज के हैं। फरवरी में यशस्वी जायसवाल को दिया गया था, ये इंडिया के हैं। और मार्च में और मार्च 2024 में कामिंदु मेंडिस को दिया गया था, जो कि श्रीलंका के हैं। महिलाओं की अगर हम बात करें तो जनवरी का player of the month Amy Hunter को दिया गया था और फरवरी का एनाबेल सदरलैंड को दिया गया था, ये ऑस्ट्रेलिया से रिलेटेड है। और मार्च का दिया गया था मया वाउचर को, जो कि इंग्लैंड की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 77वीं विश्व स्वास्थ्य सभा के अध्यक्ष कौन बने हैं? आंसर हो जाएगा अपूर्व चंद्रा। तो अपूर्व चंद्रा अभी हाल ही में 77वीं विश्व स्वास्थ्य सभा के अध्यक्ष बने हैं। ऑप्शन की अगर हम बात करें तो रमेश बाबू भी अभी हाल ही में केंद्रीय विद्युत विनियामक आयोग के सदस्य बने हैं। जॉन स्लेबैन अभी हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय एल्यूमिनियम संस्थान के उपाध्यक्ष बने हैं। कपिल सिब्बल सुप्रीम कोर्ट के बार एसोसिएशन के अध्यक्ष बने हैं। चलिए इस क्वेश्चन का डिस्कशन करते हैं। तो केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव हैं अपूर्व चंद्रा, तो उन्हें अभी हाल ही में स्विट्जरलैंड के जेनेवा में आयोजित की गई 77वीं विश्व स्वास्थ्य सभा में समिति ए का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। और ये जो विश्व स्वास्थ्य सभा है ये डब्ल्यू एच ओ से संबंधित है, इस बात को आप याद रखिएगा। डब्ल्यू एच ओ की बात करें तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन इसका फुल फॉर्म होता है। 7 अप्रैल 1948 को इसकी स्थापना की गई थी, इसलिए 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस भी मनाया जाता है। मुख्यालय इसका जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। इसके प्रमुख हैं doctor Tedros Adhanom Ghebreyesus. WHO से रिलेटेड कुछ important current affairs भी डिस्कस कर लेते हैं। तो डब्ल्यू एच ओ ने कोरोना वायरस के लिए एक ग्लोबल नेटवर्क बनाया है जिसका नाम है कोविनेट।
WHO के द्वारा नेल्सन मंडेला पुरस्कार 2024 निमहंस नाम के एक संस्थान को दिया गया है। साइमा वाजिद को WHO ने दक्षिण पूर्व एशिया का क्षेत्रीय निदेशक नियुक्त किया है। साइमा वाजिद को आप याद रखिएगा कि जो बांग्लादेश की प्राइम मिनिस्टर हैं शेख हसीना, उनकी बेटी हैं साइमा वाजिद, तो उन्हें WHO के द्वारा दक्षिण पूर्व एशिया का क्षेत्रीय निदेशक नियुक्त किया गया। गिरीश चंद्र मुर्मू को 2027 तक यानी चार साल के कार्यकाल के लिए WHO के बाहरी लेखा परीक्षक के रूप में फिर से चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विजय खंडूजा किस देश में भारत के राजदूत बने हैं? आंसर हो जाएगा कैमरून। तो कैमरून देश में भारत के नए राजदूत बने हैं विजय खंडूजा। रूस की बात आई है तो रूस में भारत के राजदूत कौन है? याद रखिएगा विनय कुमार। और चाइना में भारत के राजदूत कौन है? प्रदीप कुमार रावत। इजराइल में भारत के राजदूत कौन है? तो उनका नाम है संजीव सिंगला। कैमरून की बात करें तो यह अफ्रीका महाद्वीप का एक देश है। राजधानी योंडे है। राष्ट्रपति हैं पॉल विया, प्रधानमंत्री हैं जोसेफ नगुते और यहाँ की करेंसी है मध्य अफ्रीकी सीएफए फ्रैंक। चलिए कुछ देशों के राजदूत डिस्कस कर लेते हैं, यानी भारत के राजदूत डिस्कस कर लेते हैं। जिम्बाब्वे में भारत के राजदूत हैं श्री ब्रह्मा कुमार, लक्समबर्ग में सौरभ कुमार, नाइजर में सीताराम मीना, नामीबिया में दिनकर अस्थाना। इसके अलावा म्यांमार में अभय ठाकुर, स्लोवेनिया में एल प्रशांत पिशे, इराक में सोमेंदु बागची, चिली में अभिलाषा जोशी, क्यूबा में टी आर्मस्ट्रॉन्ग चांगसन। अब आपको कमेंट बॉक्स में ये बताना है, एक दिन हमने बताया था कि बांग्लादेश में भारत के हाई कमिश्नर कौन है, तो उनका नाम आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशियाई पंजा कुश्ती चैंपियनशिप 2024 में भारत ने कितने मेडल जीते हैं? तो भारत ने सात मेडल जीते हैं। तो अभी हाल ही में उज्बेकिस्तान की कैपिटल ताशकंद में एशियाई पंजा कुश्ती चैंपियनशिप 2024 का आयोजन किया गया, यानी एशियन आर्म रेसलिंग चैंपियनशिप 2024 का आयोजन किया गया। यहाँ पर आप देख सकते हैं आर्म रेसलिंग इस प्रकार से आयोजित की जाती है। इसमें भारत ने कुल टोटल सात मेडल जीते हैं, जिसमें एक गोल्ड मेडल है और छह ब्रॉन्ज मेडल हैं। तो गोल्ड मेडल श्रीमत झा को मिला है, इस बात को आप याद रखिएगा। और लक्ष्मण सिंह भंडारी को दो ब्रॉन्ज मेडल हासिल हुए हैं। पूरे विश्व में आर्म रेसलिंग को रेगुलेट करने वाली संस्था है वर्ल्ड आर्म रेसलिंग फेडरेशन, जिसका हेडक्वार्टर सोफिया बुल्गारिया में है। और भारत में आर्म रेसलिंग को रेगुलेट करने वाली संस्था है people's arm wrestling federation India, जिसकी अध्यक्ष हैं प्रीति झांगियानी और इसका हेडक्वार्टर मुंबई महाराष्ट्र में है। बात आई है आर्म रेसलिंग की, तो आपको याद रखना है विश्व आर्म रेसलिंग दिवस 20 अप्रैल को मनाया जाता है, तो ये दिवस भी आप नोट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सत्यदीप गुप्ता ने एक ही मौसम में माउंट एवरेस्ट और माउंट लिहोत्से पर दो बार चढ़ाई पूरी की है, उनका संबंध किस राज्य से है? आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश के पीलीभीत के रहने वाले हैं सत्यदीप गुप्ता, तो उन्होंने एक ही मौसम में माउंट एवरेस्ट और माउंट लिहोत्से पर दो बार चढ़ाई पूरी की है। यानी कि पहली बार वो माउंट एवरेस्ट पर गए और फिर उसी समय वो माउंट लिहोत्से पर गए। दूसरी बार भी वो माउंट एवरेस्ट पर गए हैं और माउंट लिहोत्से पर गए हैं। तो इस प्रकार से उन्होंने दो बार चढ़ाई पूरी की है माउंट एवरेस्ट और माउंट लिहोत्से की। तो अभी लास्ट टाइम उन्होंने 27 मई को ये चढ़ाई पूरी की है, यानी माउंट एवरेस्ट और माउंट लिहोत्से की चढ़ाई पूरी की है। इससे पहले उन्होंने 21 मई को माउंट एवरेस्ट और माउंट लिहोत्से की चढ़ाई पूरी की थी। तो इस प्रकार से उन्होंने दो बार माउंट एवरेस्ट और माउंट लिहोत्से की चढ़ाई पूरी की है एक ही मौसम। यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे विश्व की सबसे ऊंची पर्वत चोटियों की, क्योंकि एवरेस्ट के बारे में हम बहुत बार बता चुके हैं पहले वाले लेक्चर में। तो आज हम विश्व की सबसे ऊंची पर्वत चोटियों की बात करेंगे। माउंट एवरेस्ट की जो ऊंचाई है वो है 8,849 मीटर। ये आपको कहीं पर 8,850 मीटर भी मिल सकती है, तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। माउंट एवरेस्ट नेपाल में है और नेपाल में माउंट एवरेस्ट को सागर माथा कहा जाता है। विश्व की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है केटू, जो कि पीओके में है और इसकी ऊंचाई है 8,611 मीटर। तीसरी सबसे ऊंची चोटी है कंचनजंगा, जो कि इंडिया में है, इसकी ऊंचाई है 8,586 मीटर। फिर है माउंट लिहोत्से, जो कि नेपाल में ही है और माउंट एवरेस्ट के बगल में ही है। इसलिए जो सत्यदीप गुप्ता हैं उन्होंने पहले माउंट एवरेस्ट की चढ़ाई पूरी की, फिर माउंट लिहोत्से पर वो पहुंचे। माउंट लिहोत्से की जो ऊंचाई है वो है 8,516 मीटर की। फिर है मकालू, जो कि नेपाल और चाइना के बॉर्डर पर है, इसकी ऊंचाई है 8,485 मीटर। चो यू, जो कि चीन और नेपाल में है, इसकी ऊंचाई है 8,188 मीटर। धौलागिरी, जो कि नेपाल में है, इसकी ऊंचाई है 8,167 मीटर। मनासलू, ये नेपाल में है, इसकी ऊंचाई है 8,163 मीटर। और नंगा पर्वत, जो कि पीओके में है, इसकी ऊंचाई है 8,126 मीटर। तो ये है विश्व की 10 सबसे ऊंची पर्वत चोटियां। आपको एक दो पॉइंट और याद रखना है। तो अभी हाल ही में नेपाली पर्वतारोही हैं पूर्णिमा श्रेष्ठ, तो उन्होंने तेरह दिन में तीन बार एवरेस्ट पर चढ़ने का एक रिकॉर्ड बनाया है और वो तेरह दिन के अंदर तीन बार एवरेस्ट पर चढ़ने वाली पहली महिला बन गई हैं। तो पहली बार वो बारह मई को गई, फिर उन्नीस मई को और फिर पच्चीस मई को एवरेस्ट पर पहुंची हैं। एक और पर्वतारोही हैं भारत की जिनका नाम है कवक यानो, तो वो हाल ही में माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली अरुणाचल प्रदेश की पांचवी और नीसी जनजाति की पहली महिला बनी है। तो आपको कमेंट बॉक्स में ये बताना है कि माउंट एवरेस्ट पर रिकॉर्ड तीस बार चढ़ाई पूरी करने वाले पर्वतारोही कौन है, उनका नाम आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक ही सीजन में सबसे अधिक गोल करने वाले फुटबॉलर कौन बने हैं? Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo का संबंध किस देश से है? पुर्तगाल से है। लियोनेल मेसी का संबंध किस देश से है? अर्जेंटीना से है। और जो लालियान जुआला छांगटे हैं, इनका संबंध किस देश से है? तो इनका संबंध भारत से है। मोहम्मद हबीब भी भारत के पूर्व फुटबॉलर रहे हैं, इनका पिछले साल निधन हुआ था। आपको याद रखना है कि अभी हाल ही में भारत के फुटबॉल टीम के कप्तान हैं सुनील छेत्री, तो उन्होंने फुटबॉल से रिटायरमेंट लेने की घोषणा की है। चलिए इस क्वेश्चन का डिस्कशन कर लेते हैं। तो क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने 2023-24 के सीजन में कितने गोल किए हैं? पैंतीस गोल किए हैं। इससे पहले एक सीजन में सबसे अधिक गोल करने का रिकॉर्ड था अब्दुल रज्जाक के पास, तो उन्होंने 2018-19 में चौंतीस गोल किए थे एक सीजन में, लेकिन अब क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने एक सीजन में पैंतीस गोल कर दिए हैं। क्रिस्टियानो रोनाल्डो के पास इंटरनेशनल लेवल पर एक सौ अट्ठाईस से ज्यादा गोल हैं और वह दो सौ इंटरनेशनल फुटबॉल मैच खेलने वाले एकमात्र फुटबॉलर हैं। अभी हाल ही में फोर्ब्स के द्वारा सबसे ज्यादा कमाई करने वाले एथलीटों की एक सूची जारी की गई थी, जिसमें क्रिस्टियानो रोनाल्डो टॉप पर रहे हैं। इनकी कमाई दो सौ साठ मिलियन डॉलर बताई गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश में तलाक को वैध बनाने के लिए एक विधेयक पारित किया गया है, यानी डिवोर्स को लीगल बनाने के लिए एक विधेयक पारित किया गया है? आंसर हो जाएगा फिलीपींस। ऑप्शन की अगर हम बात करें तो इराक में अभी हाल ही में समलैंगिक संबंधों पर एक कठोर कानून बनाया गया है, जिसमें पंद्रह साल तक की सजा का प्रावधान किया गया है। स्पेन में एक नया ट्रांसजेंडर कानून आया है, जिसमें सोलह साल से ऊपर का कोई भी व्यक्ति अपना जेंडर चेंज कर सकता है। घाना की बात करें तो घाना की संसद में अभी हाल ही में एल जी बी टी क्यू विरोधी विधेयक पारित किया गया था, तो ये कानून भी आप नोट कर सकते हैं। देखिए, दुनिया में दो ही ऐसे देश हैं जहां पर तलाक की अनुमति नहीं है। पहला देश है वेटिकन सिटी, दूसरा देश है फिलीपींस। तो फिलीपींस में अब शुरुआत हो गई है, यानी तलाक की अनुमति देने के लिए एक विधेयक पारित किया गया है फिलीपींस की संसद के निचले सदन में। अब ये ऊपरी सदन में जाएगा, फिर राष्ट्रपति के हस्ताक्षर हो जाएंगे, तब ये कानून बनेगा।
यहां पर बात आई है वेटिकन सिटी की। तो वेटिकन सिटी दुनिया का सबसे छोटा देश है एरिया की दृष्टि से, और ये इटली देश के अंदर है, मतलब यूरोप महाद्वीप का जो देश है इटली, उसके अंदर है ये कौन सा देश? Vatican city. इसके एरिया की बात करें तो शून्य दशमलव चार चार वर्ग किलोमीटर इसका एरिया है। फिलीपींस के बारे में बात करें तो फिलीपींस एशिया महाद्वीप में है, मनीला इसकी कैपिटल है। राष्ट्रपति हैं वोंग वोंग मार्कोस और यहाँ की करेंसी है फिलीपीन पैसो। और फिलीपींस का सबसे ऊंचा पर्वत है माउंट अपो। और यहाँ पर आप फिलीपींस की लोकेशन देख सकते हैं। ये दोस्तों एशिया महाद्वीप में है, यहाँ पर मतलब इंडिया होगा और फिर ये थाईलैंड, कंबोडिया, लाओस, वियतनाम, ये सभी देश हैं। फिलीपींस एक द्वीप समूह है जिसमें सात हजार से अधिक द्वीप हैं। फिलीपींस में एशियाई विकास बैंक का मुख्यालय है और ये मनीला में है। फिलीपींस ने अभी हाल ही में भारत से ब्रह्मोस मिसाइल खरीदी है, इस बात को भी आप याद रखिएगा। तो ये पॉइंट तो आपको जरूर याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र शांति सैनिकों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? आंसर हो जाएगा उनतीस मई को। अच्छा, अट्ठारह मई को कौन सा दिवस मनाया गया है? विश्व एड्स टीका दिवस। पंद्रह मई को अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस। सत्रह मई को कौन सा दिवस मनाया गया है? विश्व दूर संचार दिवस। दोस्तों हर साल उनतीस मई को कौन सा दिवस मनाया जाता है, इसको आपको याद रखना है, संयुक्त राष्ट्र शांति सैनिकों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस। तो शांति सैनिकों की सेवा और बलिदान को श्रद्धांजलि देने के लिए यह दिवस मनाया जाता है। दो हज़ार चौबीस की थीम है भविष्य के लिए उपयुक्त साथ मिलकर बेहतर निर्माण करना, यानी fit for the future building better together. Next question है, भारत ने भूस्खलन से प्रभावित किस देश को एक मिलियन डॉलर की सहायता दी है? आंसर हो जाएगा पपुआ न्यू गिनी। तो दोस्तों पपुआ न्यू गिनी देश में अभी हाल ही में एक पहाड़ में लैंडस्लाइड हुआ है और जो वहां की मिट्टी थी वो गांवों की तरफ बढ़ी है और पूरे गांव के गांव इस लैंडस्लाइड की चपेट में आ गए हैं। तो लगभग दो हज़ार लोग वहां पर मारे गए हैं। तो इसी में भारत के द्वारा सहायता की गई है। पपुआ न्यू की गिनी की बात करें तो यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप देख सकते हैं और यहाँ पर स्थित है Papua New Guinea. Port Moresby यहाँ की कैपिटल है और करेंसी है किना, प्रधानमंत्री है जेम्स मारापे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज यानी टीसीएस ने किस संस्थान के साथ सेमीकंडक्टर सेंसिंग टूल को लेकर समझौता किया है? आंसर हो जाएगा आईआईटी बॉम्बे। तो टीसीएस और आईआईटी बॉम्बे के साथ अभी हाल ही में सेमीकंडक्टर सेंसिंग टूल को लेकर के एक समझौता हुआ है। दोस्तों इस समझौते के तहत टीसीएस और आईआईटी बॉम्बे मिलकर के देश के पहले क्वांटम डायमंड माइक्रोचिप इमेजर का निर्माण करेंगे। अब कल के Current Affairs को रिवाइज करते हैं, फिर जनरल नॉलेज के पिटारे को डिस्कस करेंगे। लास्ट में पूछेंगे आपसे क्वेश्चन जिसका आंसर कमेंट बॉक्स में देना है। मिस यूएसए दो हज़ार तेईस का खिताब किसे दिया गया है? सबाना गैंगीविच को। डीआरडीओ के प्रमुख समीर बी कामत का कार्यकाल कितना बढ़ाया गया है? एक साल। एसएससी के अध्यक्ष कौन बने हैं? राकेश रंजन। किस राज्य सरकार ने गुटखा और पान मसाला पर बैन लगाया है? तेलंगाना।
भारतीय सेना ने हाइड्रोजन फ्यूल सेल बस के लिए किसके साथ समझौता किया है? आईओसीएल के साथ। परमाणु सुरक्षा पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया है? तो यहाँ पर ऑप्शन गलत है, आंसर हो जाएगा वियना ऑस्ट्रिया में। आईसीसी ने किस देश की मेजर लीग क्रिकेट को लिस्ट ए का दर्जा दिया है? अमेरिका। हुआ चुनइंग किस देश की वाइस फॉरेन मिनिस्टर बनी है? चाइना। ASMPAR परमाणु क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षण किस देश ने किया है? फ्रांस। विश्व भूख दिवस कब मनाया जाता है? 28 मई को। नेपाल ने सत्रहवां गणतंत्र दिवस कब मनाया है? 28 मई 2024 को। अल्लामे हलीना किस देश के पीएम बने हैं? चाड के। आज के जनरल नॉलेज के पिटारे में हम डिस्कस करेंगे स्पेस से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट। तो भारत में अंतरिक्ष कार्यक्रम शुरू हुआ था उन्नीस सौ बासठ में। अंतरिक्ष विभाग या आयोग की स्थापना उन्नीस सौ बहत्तर में हुई थी। पीएसएलवी का फुल फॉर्म होता है पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम के जनक हैं डॉक्टर विक्रम साराभाई और भारतीय मिसाइल कार्यक्रम का जनक डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम को कहा जाता है। इसरो की स्थापना उन्नीस सौ उनहत्तर में की गई थी, मुख्यालय इसका बेंगलुरु में। कल के Current Affairs में आपसे पूछा गया था कि आईसीसी का मुख्यालय कहाँ है, तो वो दुबई यूएई में है। तो लगभग सभी लोगों ने इसका आंसर दुबई बताया हुआ है। आज का क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र की स्थापना किस वर्ष की गई थी? जो भी इसका राइट आंसर हो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। हमारे टेलीग्राम चैनल, व्हाट्सएप चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। यहाँ पर आपको पीडीएफ मिल जाएगी। इसके अलावा ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो ऐप पर आपको paid course, e book, test series, PDF, daily quiz ये सभी मिल जाएगा। ऐप पर आपको अप्रैल 2024 और मई 2024 की Current Affairs की Ebook मिल जाएगी। इसके अलावा ईयरली Current Affairs और सिक्स मंथ की Current Affairs की Ebook भी ऐप पर मिल जाएगी। तो ऐप को डाउनलोड करें, लिंक इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है।